सर्वभूतेषु चात्मानं सर्वभूतानि चात्मनि विज्ञाय निरहंकारो निर्ममस्त्वं सुखी भव। नमस्कार मित्रों। मित्रों ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के पंद्रहवें अध्याय का छठा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है सर्वभूतेषु चात्मानम, अर्थात आत्मा सभी भूतों में है। सर्वभूतानि चात्मनि, अर्थात और सभी भूत आत्मा में है। विज्ञाय निरहंकारो, अर्थात ऐसा जान करके निरहंकार होकर निर्ममस्त्वम सुखी भव, अर्थात निर्मम होकर तुम सुखी हो जाओ। तो यहाँ पर अष्टावक्र जो बात कह रहे हैं वो पहले भी बताई जा चुकी हैं, और ये गीता में भी इसको विषय में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मुझको, जो मुझको सभी भूतों में देखता है और सभी भूतों में मुझको देखता है, वही बात यहाँ पे बताई जा रही है कि सभी भूतों में आत्मा है और सभी और सभी भूत जो है वो आत्मा में है। अर्थात आत्मा और भूतों में कोई ऐसा नहीं है कि वो जो भूत है वो आत्मा से कहीं पृथक है। बिना आत्मा के <clears throat> कोई भी अस्तित्व नहीं हो सकता है। यहाँ पर किसी का भी अस्तित्व नहीं हो सकता है बिना आत्मा के। सभी जो भूत हैं वो सभी वास्तव में आत्मा में है और सभी आत्मा में ही सभी भूत हैं और आत्मा सभी भूतों में है। तो ये जान करके जो है तुम अहंकार से जो है ऊपर उठ जाओ और निर्मम हो जाओ और इस प्रकार से सुखी हो जाओ। क्यों? क्योंकि तुम्हारा जो स्वरूप है वह क्या है? आत्मा ही है। मैं आत्मा स्वयं। तो ये वाली बातें जो कि यहाँ पे बताई जा रही है कि जो स्वयं में ही सबको देखता है और सबको स्वयं में देखता है, या जो मैं अपना जो वास्तविक स्वरूप है उसमें ही सबको देखता है और सबको जो है उसी में देखता है, वो व्यक्ति जो है वह किसी को भी दूसरा नहीं मानता। जैसे कि नारद भक्ति सूत्रों में भी हम सीख रहे हैं कि दूसरों को जो है, दूसरों को स्वयं से पृथक नहीं मानना जो है वह ही वास्तव में परम को प्राप्त करना है। यहाँ पे संपूर्णता में एकता को देखना, संपूर्णता में एकता को देखना, और वो एक जो है वह मैं हूँ स्वयं, वो ही मेरा वास्तविक स्वरूप है। केवल ये शरीर नहीं है अपितु संपूर्ण ब्रह्मांड जो है वो मेरा वास्तविक स्वरूप है, ये देखना। तो अभी इस प्रकार से जब कोई व्यक्ति देखेगा तो मेरे मन में कोई विकल्प उत्पन्न हुआ वो एक अलग बात है, यानी मेरे इस शरीर में जो जिससे मैं जुड़ा हूँ उसमें कोई विकल्प उत्पन्न हुआ या किसी अन्य शरीर में कोई विकल्प उत्पन्न हुआ, उसमें क्या भेद है? कोई भेद ही नहीं है, वो तो एक ही बात हो गई।
मेरा मन दूषित हो, जैसे कहते हैं ना कि यार मेरा मन दूषित है या मेरा मन दूषित क्यों है, जबकि मैं इतनी इतनी तपस्या कर रहा हूँ या इतना कुछ मैं अध्यात्म कर रहा हूँ, मेरा मन तब भी दूषित है। तो वो जो है, मान लो कि आपने तपस्या करी, आपका मन मान लीजिए आपने शुद्ध कर लिया, परंतु किसी अन्य व्यक्ति का मन यदि दूषित है तो कोई भेद ही नहीं है उसमें, क्योंकि आत्मा में ही सब कुछ है और स्वयं और जो सब कुछ है वो आत्मा में। तो, तो वो वाली बात है यहाँ पे कि हमको इस बात की चिंता ही नहीं करनी चाहिए कि मेरे मन में कोई विकार उत्पन्न हो रहा है तो ये नहीं, ये तो मेरी साथ में मेरी समस्या है। क्यों? क्योंकि वो है ही नहीं बात। जो मेरा वास्तविक स्वरूप है वह तो मन से बहुत परे वाला है। मैं अंततः कहाँ पहुँचूँगा? ठीक है, अभी मेरा शरीर में, एक शरीर में बंधा हुआ हूँ यहाँ पे, परंतु अंत में कहाँ पहुँचूँगा मैं? अंत में तो वहीं पहुँचूँगा ना जो कि संपूर्णता में है, और वो जो सब में दिखाई देता है, सबके भीतर है, सब में समाया हुआ है जो, उसी में पहुँचूँगा अंततः मैं। ठीक है, अभी थोड़ा सा एक थोड़े समय के लिए जो है एक अंश जो है मेरा वो इस शरीर में बद्ध है, तो ठीक, अभी वो क्या कहते हैं, विमर्श के द्वारा जो है मैं केवल इस शरीर को अनुभव कर रहा हूँ यहाँ पे, परंतु ये तो थोड़े समय की बात है, तो कुछ कुछ सौ वर्षों की, कुछ सौ वर्ष क्या बोल रहा हूँ, कुछ दस वर्षों की बात है, सौ वर्ष अधिक अधिक होंगे, अंततः मेरा जो अंत अंत स्थान कहाँ है वो तो वहीं है। वहाँ से फिर से मुझे वहाँ यहाँ थोड़ी आना है, इस इस चपेड़े में थोड़ी पड़ना है मेरे को, जो यहाँ पे मैं अभी इस संसार में जो भी ये सब राग द्वेष और कलह क्लेश जो है इन सब में मुझे नहीं पड़ना है। तो अभी मैं हूँ थोड़े समय के लिए, अंततः वहाँ पहुँचूँगा, वहाँ से वापस उठ के थोड़ी आना है मेरे को यहाँ पे, मेरे को तो वहीं रहना है। क्या मैं पूरे समय ऐसे ही यात्रा ही करता रहूँगा? तो मेरा घर है वो तो वहीं है, उस घर से मैं अभी यात्रा के लिए यहाँ पे आ गया, अब मुझे वापस वहीं जाना है और फिर वहाँ से वापस यात्रा करने का मन हो चाहे ना हो, जो भी है वो, परंतु अवस्था तो वही वाली है ना। तो ये जानो कि मैं आत्मा हूँ और ये संपूर्ण विश्व आत्मा में है, सभी भूत, और भूत से यहाँ पे केवल ये नहीं है कि केवल जो जो व्यक्ति जो चैतन्य है, जिनको चेतना है, वो नहीं, भूत से अर्थ, अर्थ है सब कुछ यहाँ पे, यहाँ तक कि कोई जड़ पदार्थ दिखता है, कोई पत्थर में दिखता है, वह भी वास्तव में एक भूत है, तो वह भी आत्मा में है और उसमें भी आत्मा है वास्तव में। तो इस प्रकार से संपूर्णता में एकता देख करके ये जानना कि मेरा संपूर्ण संपूर्ण विश्व जो है वो वास्तव में मेरा स्वरूप है, मेरा शरीर है वो वास्तव में। और ये जान करके जो है निरअहंकार हो जाना कि केवल इस शरीर से जोड़ करके बोलना कि हाँ ये शरीर जो है सबसे बेस्ट है, ये सबसे संसार का सबसे सबसे श्रेष्ठ व्यक्ति ये है, इसके पास इतना धन है, इतनी इसके पास में गाड़ियाँ हैं, इतना इसके पास में जो है घर है, इतने परिवारजन है, इतनी शक्ति है, ये सबसे दूर हट जाना, निर्मम हो जाना, निरअहंकार हो जाना और ये जान लेना कि सब कुछ मैं हूँ वास्तव में। इस प्रकार से होकर के जो है सुख में अवस्थित हो सकता है व्यक्ति। जब तक जो है स्वयं को अहंकार से जोड़ करके देखेगा, निर्मम नहीं होएगा, अहंकार से जोड़ करके देखेगा और एकता नहीं देखेगा और अपने स्वरूप आत्मा को नहीं जानेगा और आत्मा को केवल अपने शरीर तक ही जोड़ करके रखेगा, जब तक इतना रखेगा तब तक तो समस्या रहेगी। जब आत्मा को जो है अपनी आत्मा को जानेगा कि ये तो संपूर्ण में है, संपूर्ण में है ये वास्तव में, सभी इसमें है और ये सब में है। जब तक वो नहीं जानेगा तब तक निरहंकार और निर्मम नहीं होगा। <coughs> और जब निरहंकार और निर्मम निर्मम नहीं होगा तो बस वो फंसा ही रहेगा, फिर इसमें अपने स्वरूप को नहीं पहुंचेगा, अपने वास्तविक घर को नहीं पहुंचेगा, यात्रा ही करता रहेगा, यात्रा ही करता रहेगा, यात्रा ही करता रहेगा। तो वो वाली बात थी जो कि यहाँ पर अष्टावक्र कह रहे हैं। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।